बुकम्पना एक्तिव फोस्ट पर काम करी रही छे कच्छ युनिवर्सिटी नो जियो साइंसिस डिपार्टमेंट कच्छ चिल्ला नी जो बात करवा मा आवे तो जिल्ला मा सत्तत समयां तरे बुकम्पना आज का अनुबवाता होए छे अने जिल्ला ने एक वार बुकम्पनो सामनो करवानो पण वारू आवे हतो त्यारे आज रोज अमारा कच्छ कैरे टिवी निउज नी टीम द्वारा कच्छ युनिवर्सिटी ना जियो साइंसेस डिपार्टमेंट नी मुलाकात लेवा मा आवी हती अने त्याना प्रोफेसर साथे वाच्छित करवा मा आवी त्यारे तिमना द्वारा जणावा मा आवीु કે આ ડ઼ાટમેન્ટ માં કચચજિલામાં જે પણ ભુકંપ આવે છે અને જેટલી પણ ફોલ્ટ લાઇન છે ते फॉल्ट लाइन पर स्टडी करवामा आवी रही छे अने आ फॉल्ट लाइन ने आपने कई रिते तेना थी बच्ची शक्ये ते मुझब आगण कामगिरी करवामा आवी रही छे त्यारे गईकाले पन कच जिलाना चोबारी थी बरुडिया वच्ची ना विस्तार मा फॉल्ट लाइन मा चार पॉइंट बे ने तिवरतानों आजको आवी रही छे तेनी असर छेक गांधिदाम सुधी पन जोवामडी हती त्यारे त्यां काम करता प्रोफेसर जणावी रहा चे के हवे आवनारा दिवसो मा कच जिलानों जिलानों जिलारे विकास थी रहो चे अने जुदी-जुदी कंपनी जहरे जिल्ला मा आवी रही छे त्यारे आज समगर बाबत ने द्यान मा राखी ने जिल्ला नो विकास थाए ते खुब जरूरी बनी गयू छे त्यारे विशेश वाद जणावी रहा छे कच्छ उनिवर्सिटी ना जियो साइंस विबाग ना प्रॉफिसर सुभाष बंडारी आवो सामभ़िये किम्ना शब्दूमा मैं प्रॉफिसर सुभाष बंडारी Department of Geosciences कच्छ उनिवर्सिटी में जौप करता हूं हम लोग यहाँ पे earthquakes और active fault mapping के उपर हमारा ministry of earth science का project है और उसके अंतरकत हम यहाँ पे जितने भी active faults हैं और उनके उपर जो earthquakes आ रहे हैं तो उनका क्या development हो रहा है और किस तरह से यह earthquake आ रहे हैं तो उसके उपर हम लोग study करते हैं अब जो कल earthquake आया है basically यह आपका कानख्विकर के जगे है उसके north में है और यह करीबन आपका चोबारी और भरूडिया के बीच में जगे आती है यह earthquake है यह transverse fault के उपर है आया है और basically यहाँ पर जो south wager fault और कच mainland fault है उसके बीच में से जो transverse fault जाता है वहीं पर है और क्यूंकि 4.2 का है तो हम इसको इस तरह से relate कर सकते हैं कि जो earthquakes आ रहे हैं यहाँ पर अभी पिछले थोड़े time में तो जो pressure release हो रहा है और हमको आगे जो भी हम अभी काम कर रहे हैं या development कर रहे हैं क्यूंकि कच एक earthquake prone area है हम seismic five zone में रहते हैं तो उनके accordingly हमको जो भी development करना है या हमारे जो भी नई चीज़े यहाँ पर हम ला रहे हैं उनको earthquakes के prone earthquake resistant structures और उस तरह से हमको develop करने की जरूरत है अभी खावडा वाला जो है वह अगर हम बोले तो वहां पर आलेंड बिल्ड फॉल्ट जा रहा है लगपत है तो वह extension पूरा का पूरा हमारा कच मेंड लेंड फॉल्ट का है और रापर जो है वह हमारा south parker fault के पर यह तीनों एरिया जो है वह fault area fault zone के उपर रह रहे हैं तो इ इतना भी अगर इस फॉर के या 3 के कितने भी intensity के इतने आ रहे हैं तो हम इनको इस तरह से ही बोल सकते हैं कि जो प्रेशर है जो की plate movements के कारण generate होता है वह यहां पर release हो रहा है